नमस्कार, हिंदी डिक्टेशन यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। रेडी हो जाइए jansatta समाचार पत्र से सम्पादकीय डिक्टेशन लिखने के लिए फाइव सेकंड्स में। रक्षा उपकरणों, प्रणालियों और पुर्जों के आयात के बजाय घरेलू स्तर पर बनी वस्तुओं की खरीद को बढ़ावा देने के लिए रक्षा मंत्रालय ने चौथी सूची जारी की है, जिसमें 928 उप प्रणालियों और पुर्जों को चिन्हित किया गया है। इस तरह ढाई हजार वस्तुओं की खरीद घरेलू स्तर पर ही करने का संकल्प लिया गया है। इसमें से ज्यादातर पुर्जों और उप प्रणालियों का घरेलू स्तर पर ही निर्माण किया जाता है और करीब 1200 वस्तुओं को अगले कुछ सालों में निर्मित और विकसित करने की योजना है। भारत आयुध सामग्री का बड़ा आयातक देश है। इस तरह उसे अपने बजट का काफी बड़ा हिस्सा रक्षा उपकरणों, प्रणालियों आदि को खरीदने पर खर्च करना पड़ता है। यहाँ तक कि छोटे-छोटे पुर्जों के लिए भी दूसरे देशों का मुंह जोहना पड़ता है। ऐसे में अगर उनका निर्माण और उनकी खरीद घरेलू स्तर पर ही की जाती है तो इससे कई लाभ होंगे। एक तो यह कि रक्षा सौदों में बिचौलियों पर निर्भरता खत्म होगी, दूसरे विदेशी मुद्रा की बचत होगी, फिर आयात घटने से व्यापारिक घाटे का अंतर भी काफी कम होगा। पिछले साल थोड़े वक्त के लिए ही कुछ वस्तुओं के आयात पर रोक लगाने से व्यापारिक घाटा पाटने में काफी मदद मिली थी। सबसे अहम बात कि केंद्र सरकार ने रक्षा उपकरणों के मामले में आत्मनिर्भर बनने की जो घोषणा कई साल पहले कर दी थी, उसे इससे बल मिलेगा। रक्षा सामग्री के निर्माण में आत्मनिर्भर बनने के लिए रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन यानी डीआरडीओ को सक्षम बनाने पर ध्यान केंद्रित किया गया। इसका सकारात्मक नतीजा भी दिखने लगा है।
कई विदेशी लड़ाकू विमानों से प्रतिस्पर्धा करते विमान बनाए जाने लगे हैं। इसी तरह उपकरणों और रक्षा प्रणालियों के मामले में गति आई है। स्वाभाविक ही इससे दूसरे देशों से महँगे दामों पर रक्षा उपकरणों की खरीद की बाध्यता कुछ कम हुई है। हालाँकि आज जिस तरह रक्षा उपकरणों में अत्याधुनिक तकनीक का इस्तेमाल लगातार बढ़ रहा है, उसमें रूस, फ्रांस, जर्मनी, अमेरिका जैसे देशों से रक्षा सामग्री की खरीद के लिए निर्भर रहना पड़ता है। मगर जैसे जैसे हमारे यहाँ ऐसे लड़ाकू विमानों और रक्षा उपकरणों का निर्माण बढ़ेगा वैसे वैसे न सिर्फ़ दूसरे देशों पर निर्भरता कम होगी, बल्कि भारत भी रक्षा सामग्री का बड़ा निर्यातक देश बनेगा। अब भी कुछ देश भारतीय लड़ाकू विमानों और कुछ रक्षा उपकरणों की खरीद में दिलचस्पी दिखा रहे हैं। इस तरह घरेलू स्तर पर बनने वाले पुर्जों और रक्षा प्रणालियों से इसे और बल मिलेगा। पहले छोटे छोटे पुर्जों के लिए महीनों इंतज़ार करना पड़ता था, तब तक खराब उपकरण बेकार पड़े रहते थे। अब उनकी मरम्मत के लिए इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा। हालाँकि रक्षा उपकरणों का उत्पादन और खरीद संवेदनशील मामला होता है। इसकी तकनीक और प्रणालियाँ गोपनीय ढंग से बनाई जाती हैं। इसलिए दूसरी वस्तुओं की तरह इसके उत्पादन का रास्ता नहीं खोला जा सकता। फिर कई बार रक्षा उपकरणों की तकनीक दुश्मन देश को बेचने की शिकायतें भी आती हैं। इसलिए डीआरडीओ की सुरक्षा को भी चाक चौबंद रखना बड़ी चुनौती है। मगर घरेलू स्तर पर जिन छोटे कल पुर्जों और उपप्रणालियों को प्रोत्साहन देने का संकल्प लिया गया है, उसमें इस तरह का खतरा नहीं होता। उनमें से बहुत सारी चीज़ें पहले से हमारे यहाँ बन रही हैं। अब सेना के लिए उनकी खरीद को मंजूरी मिल जाने से निसंदेह उनके उत्पादन में न केवल वृद्धि होगी, बल्कि उनकी तकनीक भी उन्नत होती जाएगी।
उम्मीद करता हूँ डिक्टेशन आपने बहुत अच्छे से लिखा होगा। जो वर्ड्स आपसे ना बने हों या आउटलाइंस बिगड़ गई हैं, प्लीज़ उनको देखें, आउटलाइंस बनाएँ और प्रैक्टिस करें ढेर सारी, ठीक। और जिनका ज़्यादा छूटा है प्लीज़ दो बार तीन बार लिखें, ठीक। डिक्टेशन आपको साइज़ में बड़ी लग रही है तो प्लीज़ इसको दो भागों में तोड़ें फिर लिखें, ठीक। ये सब बेसिक बेसिक टेक्निक्स हैं जिनको फॉलो करके आप थोड़ा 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 अपने में इनपुट करके एग्जाम में एक बेहतरीन आउटपुट पा सकते हैं। दैट्स ऑल. वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करेंगे, ऐसी मैं आशा करता हूँ। कोई सुझाव शिकायत है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिखें, ठीक। चैनल को अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ कर लें। Thank you.